हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग 15 मिनट के रिवीजन में क्या रिवीजन करने वाले हैं? इनकम टैक्स। तो आज जीएसटी नहीं है, आज इनकम टैक्स हम रिवाइज करेंगे। और इनकम टैक्स में हमने टॉपिक लिया है capital gain. Capital gain brief introduction, किस एसेट को बेचने पर आपको टैक्स देना पड़ता है इसकी जानकारी। एसेट्स Capital Gain, जैसा कि आप जानते हैं कि एसेट्स को बेचने पर इनकम टैक्स में टैक्स इंपोज किया जाता है, उसे हम Capital Gain कहते हैं। लेकिन क्या सभी प्रकार के एसेट्स? Answer is no. तो कौन से एसेट्स हैं जिसको बेचने पर Capital Gain लगेगा, आज हम वो डिस्कस करेंगे। Capital Gain कंप्यूट कैसे करते हैं, थोड़ा सा ब्रीफ, उसको भी ब्रीफिंग करेंगे। और Capital Gain का नेचर क्या होता है, दो नेचर का Capital Gain होता है, लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म। दोनों की टैक्सेबिलिटी अलग है, दोनों की कैलकुलेशन अलग है। तो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आपने जो एसेट्स बेची वो एसेट्स आपका लॉन्ग टर्म नेचर का था या शॉर्ट टर्म नेचर का था, ये भी हम आज सीखेंगे। और बीच में एक बहुत अच्छी सी चीज़, इंटरेस्टिंग सी बात और सीखेंगे, और वो होगा गोल्ड डिपॉजिट बॉन्ड और सॉवरन गोल्ड बॉन्ड, इन दोनों के बीच का फ़र्क और इसका टैक्स ट्रीटमेंट। तो चलिए स्टार्ट करें, क्या क्या आज करने वाले हैं वो मैंने बता दिया। स्टार्ट करते हैं Capital Gain से। सबसे पहले यहाँ पर मैंने कुछ सेक्शंस भी रेफर किए हैं ताकि कल अगर आपको ज़रूरत पड़े और आप उसे पढ़ना चाहो तो सेक्शन के साथ कनेक्ट कर सकते हो। सेक्शन 45(1 ये कहता है कि किसी के पास अगर कैपिटल एसेट है, मैंने कहा एसेट नहीं कैपिटल एसेट, इसका मतलब ये हुआ कि आपके पास अगर 15 प्रकार के एसेट्स हैं तो ज़रूरी नहीं है कि वो सारे एसेट्स कैपिटल एसेट हैं। जब कैपिटल एसेट आप बेचोगे तभी टैक्सेबिलिटी आती है, Capital Gain आता है। तो कैपिटल एसेट होना चाहिए आपके पास, आपने उसका ट्रांसफर किया है, आपने उसका ट्रांसफर किया है तो Capital Gain अराइज होगा। Capital Gain का नेचर डिपेंड करता है पीओएच पर, मतलब हुआ बेटा period of holding. Period of holding पर डिपेंड करेगा कि आपका Capital Gain लॉन्ग टर्म है या शॉर्ट टर्म है। Capital Gain कैसे निकाला जाता है ये सेक्शन 48 बताता है हमें, यानी method to compute capital gain ये कैसे पता चलेगा सेक्शन 48 के मुताबिक। और लास्ट में यहां पर हमें क्या डिस्कस करना है, Capital Gain किस ईयर की इनकम में शामिल होगा, Capital Gain किस ईयर की इनकम में शामिल होगा, जिस ईयर आपने ट्रांसफर किया। इसका मतलब क्या हुआ, आप जानते हो इनकम टैक्स में असेसमेंट ईयर का प्रयोग करते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने कहा 19 और 20, मैंने एक फाइनेंशियल ईयर लिया 19-20, इसका मतलब हुआ बेटा 1 अप्रैल 19 से 31 मार्च 20। इस पीरियड में अगर आपने किसी कैपिटल एसेट को ट्रांसफर किया, तो Capital Gain जो आप इनकम में कंप्यूट करोगे, इनकम में ऐड करोगे, वो इसी ईयर की इनकम में ऐड करोगे। हो सकता है कि इस ट्रांसफर का पैसा आपने पिछले ही वर्ष ले लिया हो 18-19 में, हो सकता है इसका पैसा आप 2021 में लोगे, लेकिन ये इनकम मानी जाएगी जिस ईयर आपने ट्रांसफर किया उस ईयर की इनकम मानी जाएगी। इसका ये भी अर्थ हुआ कि आपका असेसमेंट ईयर, यानी आप इस इनकम पर जो टैक्स पे करोगे उसे हम कहते हैं असेसमेंट ईयर। आपका असेसमेंट ईयर कौन सा होगा इस केस में? 2021। अगर आपने एसेट्स ट्रांसफर किया है, कैपिटल एसेट ट्रांसफर किया है 19-20 में, तो असेसमेंट ईयर आपका होगा 20-21। इसका मतलब 20-21 में जो ड्यू डेट आएगा, रिटर्न भरने का ड्यू डेट आएगा, वहां आपको इसके ऊपर टैक्स सरकार तक पहुंचाना है। ठीक है, तो असेसमेंट ईयर में क्या लिखा हमने? Next following the transfer year. चलो अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं किसे बेचने पर Capital Gain आएगा। कैपिटल एसेट को बेचने पर Capital Gain आएगा। कैपिटल एसेट किसे कहते हैं? सबसे पहले लाइन में सेक्शन 214 में मेंशन है any kind of property held by assessee. Assessee यानी tax payer, any kind of property held by assessee. आगे मैंने लिखा नहीं है, अगर आप सेक्शन पढ़ेंगे तो आगे लिखा है any kind of property held by assessee whether connected with his business और नॉट, यानी वो बिजनेस से कनेक्टेड हो तो भी, नहीं हो तो भी, हर प्रकार की प्रॉपर्टी को पहले हमने कैपिटल एसेट बनाया, लेकिन चार चीजों को छोड़कर। यहां पर नीचे चार चीज मेंशन है जिसे हम कैपिटल एसेट नहीं बोलते, जिसे हम कैपिटल एसेट नहीं बोलते। इसका मतलब ये जो चार चीज हैं इसे बेचेंगे अगर आप तो Capital Gain की इनकम नहीं होगी। रुकिएगा, यहां पर कंफ्यूज मत हो जाइए। मैंने कहा कि मेरे पास ये प्रॉपर्टी है, सपोज करें ये प्रॉपर्टी है, अरे बिल्डिंग नहीं है जो आपको बिल्डिंग दिख रहा है, एक प्रॉपर्टी है, एक एसेट है, कुछ भी है, एक्स वाई जेड एसेट है। ये एसेट कैपिटल एसेट है और ये कैपिटल एसेट नहीं है, नॉट अ कैपिटल एसेट। अगर ये कैपिटल एसेट है और आपने इसे बेचा, ट्रांसफर किया, तो इनकम आपकी Capital Gain की अराइज हो जाएगी और आपको टैक्स देना पड़ेगा, सब्जेक्ट टू अदर कंडीशंस। अगर ये कैपिटल एसेट नहीं है और फिर आप इसे बेचते हो तो क्या होगा? तो सर Capital Gain नहीं होगा, करेक्ट। लेकिन फिर क्या कोई दूसरी इनकम होगी? क्या हमें इसके बाद टैक्स देना ही पड़ेगा? ये सब भी हम डिस्कस करने जा रहे हैं, इसको ठीक से सुनना। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर अगर कोई व्यक्ति किसी प्रोडक्ट में, किसी एसेट में डील करता है, यानी ट्रेडिंग का काम करता है या मैन्युफैक्चरिंग का काम करता है, उसके लिए वो एसआईटी है यानी स्टॉक इन ट्रेड है, या रॉ मटेरियल है, या कंज्यूमेबल्स है, तो ऐसे चीजों को कैपिटल एसेट नहीं बोला गया है, तो इसे बेचकर Capital Gain नहीं होगा। लेकिन जब इसे आप बेचोगे तो आपकी पीजीबीपी की इनकम जरूर होगी, यानी बिजनेस की इनकम जरूर होगी। ठीक है, यहां पर एक बात और ध्यान रखिएगा स्टूडेंट्स, एफआईआई या एफपीआई यानी फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर या फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर, अगर इन लोगों ने शेयर डिबेंचर बॉन्ड सिक्योरिटीज को स्टॉक के रूप में भी रखा हो तो भी गवर्नमेंट इनकी सिक्योरिटी को ऑलवेज कैपिटल एसेट मानती है और इसे बेचने पर इन लोगों की हमेशा ही Capital Gain की इनकम होगी, ताकि विदेशी इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा मिल सके, क्योंकि Capital Gain का टैक्स रेट बिजनेस के मुकाबले कम होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Agricultural land situated in rural area in India, इसका मतलब यहां तीन शब्द को दे-, देखना पड़ेगा। एग्रीकल्चरल लैंड, रूरल एरिया होना चाहिए और इंडिया में सिचुएटेड होना चाहिए। अगर ये तीनों कंडीशन पूरे हुए, इसका मतलब एग्रीकल्चर लैंड होना चाहिए, रूरल एरिया में होना चाहिए, इंडिया में होना चाहिए। अगर ये तीनों शर्तें पूरी हो गई तो ये कैपिटल एसेट नहीं बनेगा। इसका मतलब फिर अगर हम इसे बेचेंगे तो क्या बिजनेस की इनकम आएगी, जैसे पॉइंट नंबर वन में मैंने लिखवाया था? आंसर है नहीं, कोई भी इनकम नहीं होगी, इस पर कोई टैक्स आपको नहीं देना, कोई इनकम नहीं होगी, इस पर आपको कोई टैक्स नहीं देना। रूरल एरिया किसे कहते हैं, ये बहुत जरूरी है जानना, इन प्रैक्टिकल लाइफ बहुत ही जरूरी है। रूरल एरिया अगर एग्जाम को देखें तो एग्जाम ओरिएंटेड भी ये जरूरी है। रूरल एरिया मतलब other than urban area, urban area जो नहीं है वो रूरल है, इसका मतलब हमारा फोकस अर्बन एरिया पर होना चाहिए। अर्बन एरिया किसे कहते हैं? एक होता है प्योर अर्बन एरिया और एक होता है डीम्ड अर्बन एरिया। जो एरिया किसी म्युनिसिपैलिटी के अंतर्गत आता है वो है प्योर अर्बन एरिया। जो एरिया जो किसी कंटोनमेंट बोर्ड के अंतर्गत आता है, किसी म्युनिसिपैलिटी के अंतर्गत आता है, जिस म्युनिसिपैलिटी की आबादी दस हजार या उससे ज्यादा की है, ऑलमोस्ट हमारे देश में सभी म्युनिसिपैलिटी की आबादी दस हजार या उससे ज्यादा है, तो सभी म्युनिसिपैलिटी हमारे देश की जो अर्बन एरिया कहलाएगी। अर्बन एरिया मतलब ऐसा एरिया, जमीन ऐसी जगह है जो किसी म्युनिसिपैलिटी के अंदर आ रहा है, नगर निगम के अंदर आ रहा है, तो वो अर्बन हो गया। अब मान लीजिए, अज्यूम कीजिए, अज्यूम कीजिए कि ये एक कोई एरिया है, मान लीजिए ये किसी नगर निगम का मैंने नक्शा बना दिया, म्युनिसिपैलिटी का नक्शा बना दिया, इसके अंदर जो भी एरिया है वो तो अर्बन है ही, लेकिन इसके चारों तरफ अज्यूम्ड करके मैं चल रहा हूं कि चारों तरफ जंगल है, पहाड़ है, मतलब कि गांव ही गांव है चारों तरफ, सपोज कर लें। ऐसे केस में ये चारों तरफ जो जंगल, पहाड़ या गांव है जो अर्बन नहीं है, अज्यूम करिए अर्बन नहीं है, लॉ कहता है इसके थोड़ी दूरी तक, लॉ कहता है इसकी थोड़ी दूरी तक भी हम अर्बन मानेंगे, that is deemed urban.
ओरा समझते हैं आप, तो समझ लीजिए इसका ओरा इफेक्ट। और कितनी दूरी तक, दूरी इन्होंने बनाया है तीन किस्म के, एक दो किलोमीटर, एक छह किलोमीटर, एक आठ किलोमीटर। यह निर्भर करता है उस म्युनिसिपालिटी की आबादी। अगर म्युनिसिपालिटी की आबादी एक लाख तक है तो चारों तरफ दो दो kilometre extra is urban area. अगर म्युनिसिपालिटी की आबादी दस लाख तक है तो छह छह किलोमीटर तक अर्बन बन जाएगा। और, और म्युनिसिपालिटी की आबादी अगर दस लाख से ज्यादा है तो आठ किलोमीटर तक ओरा फैल जाता है, वो डीम्ड अर्बन एरिया कहलाता है। इसे बेचेंगे तो Capital Gain नहीं, सॉरी अर्बन एरिया नहीं, अर्बन एरिया को छोड़कर जो एरिया बचा हमारे देश का वो क्या बना, रूरल एरिया। रूरल एरिया में अगर एग्रीकल्चर लैंड है, फैक्ट्री लैंड नहीं, एग्रीकल्चर लैंड, इंडिया के रूरल एरिया में एग्रीकल्चर लैंड है तो उसे बेचने पर Capital Gain नहीं होगा। सर अगर कोई नॉन रेजिडेंट है, बाहर बैठा हुआ है, विदेश में है, नॉन रेजिडेंट हमारे देश का किसी एग्रीकल्चर लैंड को बेचता है, चूंकि उनके दादाजी ने मरते समय उसके नाम कर दिया, अब वो एग्रीकल्चर लैंड बेचना चाहता है, बेचेगा तो क्या Capital Gain बच जाएगा? बिल्कुल बच जाएगा। ये तो सबके लिए नियम है। Agriculture land rural area in India is exempt from tax, उस पर कोई टैक्स नहीं है, उसे बेचेंगे तो कोई Capital Gain नहीं होगा। लेकिन अर्बन एरिया में अगर कोई एग्रीकल्चर लैंड बेचता है तो उस पर Capital Gain आता है, उस पर Capital Gain आता है। अच्छा, नेक्स्ट हम डिस्कस करने जा रहे हैं जो आपके पर्सनल इफेक्ट्स हैं। पर्सनल इफेक्ट्स का मतलब क्या हुआ? जिसको आपने ऐसा एसेट्स जो मूवेबल है, जमीन और मकान नहीं होगा मूवेबल, ऐसा एसेट्स जो मूवेबल है और आपने उसे पर्सनल यूज के लिए रखा है। आपके घर के तमाम चीजें, कार, बाइक, स्कूटर, जो पर्सनल है, बिजनेस नहीं। अगर किसी ने car, bike, scooter business purpose के लिए रखा है वो मैं नहीं कह रहा, लेकिन जो मूवेबल एसेट्स पर्सनल यूज के लिए रखा है उसे हम कहते हैं पर्सनल इफेक्ट, लेकिन इमूवेबल उसमें नहीं आता। इनको कैपिटल एसेट नहीं माना जाता। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर आप इसे बेचोगे तो क्या होगा? नो इनकम, कोई इनकम नहीं आएगी इसे बेचकर। लेकिन कुछ पर्सनल इफेक्ट्स हैं जिसको मैंने नाम दिया है डीपी साज, मैंने नाम दिया है रटवाने के लिए डीपी साज। ये पर्सनल इफेक्ट होने के बावजूद कैपिटल एसेट होंगे, इसे बेचने पर Capital Gain होगा। ये डीपी साज क्या है सर? ये है drawing, painting, sculptures, archaeological collection, a next work of art और ज्वेलरी। अगर आप इसे बेचेंगे तो ये Capital Gain में काउंट होगा। ठीक है, बता दूं मैं आप सबको, ज्वेलरी के अंतर्गत सिर्फ गोल्ड नहीं आता, गोल्ड, सिल्वर, प्लेटिनम, इससे रिलेटेड आभूषण, ऑर्नामेंट्स, ये सारी चीजें आती हैं। यहां तक कि अगर आपके पास भगवान, दिए, मंदिर की घंटी, ये सब गोल्ड, चांदी वगैरह जिसकी भी है, जो प्रीशियस मेटल की है, तो उसे बेचने पर भी Capital Gain आएगा। लेकिन घर के जो बर्तन हैं, अगर वो जुल, अगर वो घर के बर्तन चांदी के हैं तो लॉ ने कह रखा है, लॉ तो खैर इसमें साइलेंट है, सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट में कह रखा है कि अगर चांदी के बर्तन हैं तो उसे हम पर्सनल इफेक्ट मान लेंगे और Capital Gain नहीं आएगा। लेकिन सोने के अगर बर्तन यूटेंसिल्स आपके पास है उसे बेचने पर Capital Gain आएगा। भगवान जी सोने के हों या चांदी के हों, दिए दिए घंटी और मंदिर के तमाम चीजें, चाहे वो सोने हों या चांदी के हों, वो कैपिटल एसेट बनेगा, उसे बेचेंगे तो Capital Gain आएगा। नेक्स्ट हिस्सा जो Capital Gain नहीं है वो है गोल्ड डिपॉजिट बॉन्ड। वैसे तो नाम बड़ा फेमस हुआ था 99 में गोल्ड डिपॉजिट बॉन्ड, बट आज इसका नाम है डिपॉजिट सर्टिफिकेट। आज इसका नाम है deposit certificate issued under gold monetisation scheme 2015। 2015 में जो गोल्ड मोनेटाइजेशन स्कीम निकाली गई थी उसके अंतर्गत आपको गोल्ड रखना था बैंकों में। बैंक में आप अपने गोल्ड रखोगे और बैंक वाले गवर्नमेंट की ओर से उस गोल्ड का एक सर्टिफिकेट बना कर देंगे। वो सर्टिफिकेट जब जब भी आप बेचोगे, सेल करोगे, उस पर Capital Gain नहीं आएगा, उस पर कोई टैक्सेबिलिटी नहीं आएगा, उसे बेचने पर कुछ भी नहीं होगा। एक नॉमिनल अमाउंट का इंटरेस्ट भी उस पर मिलता है आपको, उस इंटरेस्ट को भी सरकार टैक्स फ्री करती है। सेक्शन कौन सा होता है? टेन फिफ्टीन। ठीक है, अब हम आते हैं इसी के साथ कनेक्टेड इश्यूज है, कनेक्टेड इश्यूज है सॉवरन गोल्ड बॉन्ड। ये क्या है? ये तो समय समय पर सरकार निकालती जा रही है, आरबीआई निकाल रही है, अभी भी कुछ दिनों पहले निकाला था sovereign gold bond. Sovereign gold bond और डिपॉजिट सर्टिफिकेट में फर्क है। पीछे जो आपने पढ़ा, जिसे हम कैपिटल एसेट नहीं मान रहे थे, वहां गोल्ड रखना पड़ता है और उसके बदले सर्टिफिकेट मिलता है। यहां पर आपको गोल्ड नहीं रखना, यहां कैश में देना है पेमेंट। कैश का मतलब हुआ बैंक से ट्रांजैक्शन करके पेमेंट देना है, मनी के टर्म्स में देना है, और आरबीआई इशू करेगा ये sovereign gold bond. Sovereign gold bond एक कैपिटल एसेट है, यानी उसे बेचा गया तो Capital Gain आएगा, सीधी बात, उसे बेचा गया तो Capital Gain आएगा। सॉवरन गोल्ड बॉन्ड एक कैपिटल एसेट है, उसे बेचा गया तो Capital Gain आएगा, यहां तक क्लियर हो गया। लेकिन यहां पर सरकार कहती है कि अगर आरबीआई के जिम्मे छोड़ दो आप, तो आरबीआई विद इन टाइम जो वो उन फ्रेम बनाएगी, जैसे सेवन इयर्स के लिए उन्होंने निकाला, तो सात साल बाद ये रिडीम होगा, आरबीआई उसका पेमेंट करेगी, ये रिडीम होगा। रिडम्पशन अगर आरबीआई ने किया तो उस वो टैक्स फ्री है, उस पर कोई टैक्स नहीं है। लेकिन अगर आपने रिडम्पशन से पहले उसे बेचना चाहा, ट्रांसफर करना चाहा, that becomes capital gain, वो आपका Capital Gain होगा। यहां पर एक बात अब मैं बता दूं आप सभी को, नियम है लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट में इंडेक्सेशन होता है, लेकिन बॉन्ड इंडेक्स नहीं होते, डिबेंचर इंडेक्स नहीं होते। Long term capital asset index होगा, लॉन्ग टर्म अगर हुआ तो Capital Gain निकालते समय हमें इंडेक्स करना पड़ेगा, लेकिन डिबेंचर और बॉन्ड शेयर इंडेक्स होगा, डिबेंचर और बॉन्ड इंडेक्स नहीं होता, उस पर इंडेक्सेशन नहीं मिलता। लेकिन सॉवरन गोल्ड बॉन्ड, नाम बॉन्ड है उसके बावजूद जब लॉन्ग टर्म आया तो उसमें इंडेक्सेशन करने मिलेगा।
इसीलिए मैंने इंडेक्सेशन को टिक कर रखा है। और रिडम्पशन तक रख दिया तो सेक्शन 47 के वजह से by virtue of section 47 capital gain माफ हो जाएगा। तो दी लीजिए 15 मिनट हमारे समाप्त हो गए, लेकिन आप देख ही पा रहे हो मैं हर बार एक दो मिनट एक्स्ट्रा लगा देता हूँ। ठीक है, चलो थोड़ा सा काम रह गया है। जैसा कि मैंने कहा था आपको मैं ज़रूर बताऊंगा कि long term short term capital gain में टैक्स के भी रेट का भी फर्क है, कंप्यूटेशन का भी फर्क है। How to know कि आपने जो बेचा वो लॉन्ग टर्म है कि शॉर्ट टर्म, इसके लिए क्या करना है, इसके लिए हमें कैटेगराइज करना पड़ेगा जो चीज़ हमने बेची वो किस कैटेगरी में आता है। चार में से क्या ये फाइनेंशियल एसेट्स हैं, कौन कौन से होते हैं, listed shares, listed debenture, listed bond, equity oriented mutual funds के यूनिट वेदर लिस्टेड और नॉट, वेदर लिस्टेड और नॉट, ध्यान से सुनिएगा, इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड के यूनिट्स चाहे लिस्टेड हो या ना हो, यूटीआई के यूनिट्स चाहे लिस्टेड हो या ना हो, और जीरो कूपन बॉन्ड्स, ये एक दो तीन चार पाँच छः ये फाइनेंशियल एसेट्स होते हैं। इसका पीओएच यानी पीरियड ऑफ होल्डिंग हमें बारह महीने देखना होता है। अगर हमने बारह महीने से ज्यादा रख के बेचा तो लॉन्ग टर्म, और बारह महीने या उससे कम रख के बेचा तो शॉर्ट टर्म। ध्यान से सुन लीजिएगा दोबारा से बैक करके। Unlisted shares, land building, unlisted share जो लिस्टेड नहीं है स्टॉक एक्सचेंज में, और लैंड बिल्डिंग, ये चौबीस महीने का पीओएच रखता है। इसका मतलब हुआ कि इन दोनों को अगर आपने चौबीस महीने रखने के बाद बेचा तो लॉन्ग टर्म, और चौबीस महीने या उससे पहले बेच दिया तो शॉर्ट टर्म Capital Gain आएगा। ठीक है, अदर एसेट्स यानी इनके अलावा कोई और एसेट्स है, जैसे ज्वेलरी आपने बेची या और कोई एसेट्स आपने बेचा, तो छत्तीस मंथ की पीओएच देखनी होती है। इसका मतलब छत्तीस महीने से ज्यादा रख के बेचा तो लॉन्ग टर्म, और छत्तीस महीने या उससे पहले बेच दिया तो शॉर्ट टर्म आएगा। ठीक है, एक बात का ध्यान रखना पड़ेगा आपको, जो आप व्यापार करते हो, व्यापार और व्यापार में जो डेप्रिशिएबल एसेट्स होते हैं, जमीन को छोड़कर व्यापार में जमीन ज्वेलरी को छोड़कर सारे डेप्रिशिएबल एसेट्स हैं, चाहे वो कंप्यूटर है, फर्नीचर है, चाहे वो एसी है, चाहे वो फ्रिज है, चाहे वो मशीनरी है, जो कुछ भी आपने बिजनेस में यूज किया, चाहे वो कार है, वो सब डेप्रिशिएबल एसेट्स होते हैं। डेप्रिशिएबल एसेट्स जब भी आप बेचेंगे तो पीजीबीपी चैप्टर Capital Gain को ओवरराइड करने की कोशिश करेगा, और इसके इंपैक्ट से Capital Gain ने एक सेक्शन बनाया है पचास। Capital Gain ने एक सेक्शन बनाया पचास जो कहता है कि कुछ भी हो जाए, डेप्रिशिएबल एसेट्स आप कितनी भी पुरानी बेच लो, हमेशा हमेशा शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट बनेगा और उसे बेचकर शॉर्ट टर्म Capital Gain होगा। ठीक है, चलिए तो आपका हमने आज काम कंप्लीट करवा दिया, चीज़ों को रिवाइज करा दिया। यहाँ मैं छोटा सा चीज़ दिखाना चाहता हूँ, मेथड कैसे कैसे फॉर्मेट आपको यूज़ करना चाहिए एग्जाम में। आपको एसएससी लिखना चाहिए, आपको ट्रांसफर ईयर मेंशन करना चाहिए, आपको असेसमेंट ईयर मेंशन करना चाहिए, कैपिटल एसेट नाम लिखना चाहिए और उसके ब्रैकेट में नेचर लिखना चाहिए। नेचर बारह, चौबीस और छत्तीस महीने का नेचर। जैसे मैं यहाँ पर अगर मैं लिखता हूँ यहाँ बिल्डिंग, तो मुझे मालूम है कि 24 मंथ्स कंसीडर करना है, तो मैं यहाँ 24 मंथ्स लिखूंगा। उसके बाद हमें पीरियड ऑफ होल्डिंग क्वेश्चन से देखकर एक्चुअल लिखूंगा। मैंने यहाँ एक एग्जांपल समझाने के लिए यूज़ किया है कि अगर मैंने ख़रीदा है 14/7/2013 को और मैं बेच रहा हूँ 20/11/2018 को, तो मैं कैसे शो करूंगा 14/7/2013 से 20/11/2018। टेक्निकली ये 20/11/2018 लिखना टेक्निकली रॉन्ग है। वैसे एग्जाम में अगर आप ये लिखते हो तो कोई नंबर नहीं कटेंगे, लेकिन टेक्निकली ये रॉन्ग है। इसकी जगह पर एक दिन बिफोर लिखना पड़ेगा 19/11/2018। ये टेक्निकली करेक्ट फॉर्मेट है, क्योंकि 20 तारीख से जो होल्डिंग है जिसको मैंने बेचा उसकी हो जाएगी, तो आपकी होल्डिंग 19 तक ही रहनी चाहिए टेक्निकली, बट एग्जाम में दोनों चलेगा, कुछ भी लिखोगे तो चल जाएगा। अच्छा, इसके बाद फॉर्मेट पे आते हैं। फॉर्मेट में सबसे पहले लिखना होता है सेल कंसिडरेशन। इसकी जगह पे तुम एक और चीज लिख सकते हो, फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन। लेकिन याद रखना दोस्त, इसके अलावा कोई और नाम मत लिखना। सेलिंग प्राइस वगैरह लिखने पे नंबर कट जाते हैं। माइनस अगर शॉर्ट टर्म है तो ये, ये और ये माइनस होगा, और अगर लॉन्ग टर्म है तो इंडेक्स, इंडेक्स और फिर कॉस्ट ऑफ ट्रांसफर माइनस होगा। इंडेक्स कैसे करते हैं वो सब हम फिर कभी किसी वीडियो में देखेंगे। तो चलिए यहां तक हमने कंप्लीट कर लिया, 10 मिनट कह के 20 मिनट। ओके, तो आपको क्या करना है, रिवाइज और अपने दोस्तों के साथ शेयर, ताकि उनका भी फायदा हो सके। मैं कोशिश कर रहा हूं 15 मिनट टारगेट लूं, लेकिन पाँच, दो चार मिनट, पाँच मिनट आगे पीछे हो जाएगा। ठीक है, पढ़ते रहिए, बाय बाय।